इलाइस्टेडी प्लेटफ़रम पर आप सभी का स्वागतता इस वीडियो में डिस्कुसन करेंगे 10 और 11 अप्रेल 2021 के हिमाचल परदेश राष्टे तथानतर राष्टिया क्रांट अफेर्स के बारे में पहला प्रसन है दुनिया का सबसे उंचा रेल बे आर्क ब्रीज कहां पर निर्मित किया गया है पांडुचेरी, कुलकत्ता, सीमला या फिर जम्मो कस्मीर तो इस प्रसन का सई उत्तर है जम्मो कस्मीर में से बनाया गया है ऑप्सन नमबर डीस प्रसन का बिलकुल सई उत्तर ह साथ में यादर कियेगा जम्मू और कस्मीर में दुनिया के सबसे उंचे रेल बेपूल का आर्च जिसकी उंचाई चिनाब नदी के तल से 359 मेटर है का निर्मान पूरा हो चुका है केंदर सरकार ने बित मंत्रालिया के तहत न राजस्वा सचिप के रूप में कि सदिकारी के निउक्ति को मनजूरी दी है तरुन बजाज, तरुन सिरिधर, तरुन कपूर या फिर तरुन सरमातिस प्रसन का सही उत्तर है तरुन बजाज option number A is the right answer फुटबाल को संचालित करने वाली संस्दा फीफा ने किस देश के फुटबाल फैडरेशन को सस्पेंट कर दिया है दक्सिन कोरिया, पाकिस्तान, बंगला देश या फिर नेपाल तो इस प्रसंद का सही उत्तर है यहां पे option number B पाकिस्तान को यहां पे सस्पेंट किया गया है अगला प्रसंद है फोवर्स की अरपतियों की बारसिक सुची में लगातार चौत्थे सिर्ष स्थान पर कौन है एलन मस्क, रतन टाटा, जेफ बेजोस या मुकेश अमबानी इस प्रसंद का सही उत्तर है जेफ बेजोस, option number C is the right answer भारत के सबसे अमीर अरपती, मुकेश अमबानी कुल 84.5 billion अमरिकी, डॉलर के साथ दसमे स्थान पर है अगला प्रसंद है कौन सी भारतिया मैला, नौका चारलक अलम्पिक के लिए क्वालिफाई करने वाली पहली मैला वन गई है अंकीता सर्मा, मनिशा कुमारी, नेतरा कुमानन या फिर अंजनी सिखावत, इस प्रसंद का सही उत्तर है नेता कुमानन, option number C is the right answer 7 अपरल 2021 को बनाये गए विश्व स्वाष्टे दिवस की थीम क्या थी देखिए इसकी थीम है सभी के लिए एक स्वाष्ट स्वाष्ट दुनिया का निर्मान करना option number 10 प्रसंद का विल्कुल सही उत्तर है याद रखिएगा 7 अपरल को बनाया जाता है विश्व स्वाष्टे दिवस और इस वर्स की थीम थी सभी के लिए एक स्वाष्ट स्वाष्ट दुनिया का निर्मान बेबल राम कलावन किस देश के राश्टर पती है दक्सिन कोरिया, बंगला देश, किर्गिस्तान या फिर सेसेल्स इस प्रसन का सयुत्तर है, ऑप्सन नमबर डी, सिसेल्स से इनका समन्द है और हाली में हमारे परधान मंतरी मोदेजी दोर इनके साथ बर्श्चोरी मीटिंग की गई इसकान से नामसुर्कियों में है हाली में किस मंतरालिया द्वारा आदिवासी स्वाष्टिया इसका आयोजन किया जाता है जन जातिया, कार्यमतरालिया यानि ऑप्सन नमबर 20% का बिलकुल सही उत्तर है देखे साथ मैं आपको यहाँ पे एक एबरिवेशन भी याद रखनी है कुछ मल्टीम के प्रयास रहते है कि जो जो important चीजे मिलती है वो भी आपके साथ यहाँ पे डिसकस की जाए तो आज की टू बहुत ही important एबरिवेशन है पहली है JCPOAA JCPOAA stands for इसका मतलब होता है Joint Comprehensive Plan of Action देखे थोड़ी सी unique जदूर है लेकिन आपके exam के लिए बहुत ही important है नेक्स्ट मन है हमारे पास RE-HAB stands for reducing elephant human attacks using weeds ठीक है देखे इसी तरह का प्रसन हमें एक उसमें district manager के प्रिक्सामें में देखने को मिले था दोनों एबरिवेशन आपके exam के लिए बहुत ही important है आगे हम discussion करेंगे हिमाचल प्रदेश के बहुत ही मत्तोपून क्रांटाफेर्स के बारे में पहला प्रसन है सोलन मंडी और पालंपूर नगर निगम में मेर का पद किस बरक के लिए रक्सित किया गया है देखे ये पद रक्सित किये गया है सात में आपको याद रखना है तो ये फैक्ट आपके दिमाग में आ चुक है और आपको इतना ग्यात है कि हमाचल प्रदेश में पध्य तक पांच नगर निगम बनाएगे है सबसे पुराना सिम्ला है उसके बाद धरम साला है जो तीन नए बने हैं उसमें है सोलन का है पालंपूर का है और मंडी का है अगला प्रसंद है हिमाचर परदेश साइथ पंजाब जम्मु कस्मीर में बने बाली इंडस बेसिन की पांच बड़ी नदियां किस मिसन के अंतरगत निर्मल होगी तो देखिए इसके लिए जो यहां पे योजना सुरू की गई है सरकार की तरफ से तो इसका आपने यहां पे चार अप्शन है जलधारा पंचबटी या फिर सोच नदी मिसन या नमामी गंगे तो इस प्रसंद का सही उत्तर है नमामी गंगे मिसन के अंतरगत इने सोच किया ज मिलेगा इस स्वंद में हिमालियन बन अनुसंदान संस्तान की बिस्तरित परियोजना रिपोर्ट को परियाबरन बन एबं जलबाईयों परिपरतन मंतरल्य दोरा सभिक्रिती भी परदान की गई है अगला प्रसंद है इमाचल परदेश में क्रोना संकट के बाबजुद रा वर्ष 2019 में कुल राजस्वा प्राप्ती 6796 क्रोड थी जो की वर्ष 2021 में 7000 क्रोड रुपय तक पहुंच गई है मार्च 2021 के लिए कुल राजस्वा संगरह 1006 क्रोड रुपय रहा है तो इस सारे के सारे फेक्ट आपके प्रिक्सा के लिए बहुत इंपोनेंट और नभिंतम क किताबों की स्टेड़ी में हमारी हिमाचल परदेश और केंदर सरकार बजट तातार्थिक सर्वेक्षन की किताब लॉंच हो चुकी है बहुत ही महत्तोपुन हदेन समगरी से लेस किताब में आपको हदेन समगरी मिलती है इस किताब को ओबर व्यू करने के लिए आपको बि